जय हिंद। इस वीडियो में लोग Vikas echotech कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, Vikas echotech का शेयर प्राइस लगभग दो माह से कंसोलिडेटेड रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। इससे बाहर कब निकलेगा इस वीडियो में इसके बारे में बात होगी। साथ में यह भी बताऊंगा कि फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी कितना सही है इसमें बने रहने के लिए, इसमें समय देने के लिए, क्या फ्यूचर में कभी कमा कर देगा या नहीं देगा, हर एक चीज़ पर बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जो Vikas echotech कंपनी है आपको पता है केमिकल सेक्टर से बिलोंग करती है और मैं बेसिकली केमिकल सेक्टर से जो कंपनियां बिलोंग करते हैं उसको बहुत प्रेफर करता हूं उसमें स्टॉक बाई करने के लिए। समझिए कारण क्या है कि केमिकल सेक्टर जो है एफएमसीजी सेक्टर और फार्मा सेक्टर के बाद तीसरी सबसे ज़रूरत वाली सेक्टर है काम की जिसमें चीज़ होती है। ऐसा कोई डेली यूज़ का आप चीज़ देख लीजिए, कोई भी प्रोडक्ट देख लीजिए, उसमें सामान्यतः केमिकल का यूज होता ही होता है। इसलिए केमिकल सेक्टर की जो कंपनियां हैं उन पर नज़र बना के रखना, ध्यान देना जरूरी है। अब समझिए, इसका जो मार्केट कैप है पाँच सौ नब्बे करोड़ है। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी ठीक है, मतलब पेनी स्टॉक है, लेकिन पेनी स्टॉक में बढ़िया है। और शेयर प्राइस देखिए पाँच रुपया बीस पैसा है आज के दिन का शेयर प्राइस है, लेकिन डाउन जा रहा है। अब डाउन तो कई दिनों से जा रहा है क्योंकि एक खास रेंज में ही ट्रेड कर रहा है और जब तक कंसोलिडेटेड रेंज से शेयर प्राइस बाहर नहीं निकलेगा तेजी देखने को नहीं मिलेगी। हाई लगा चुका है छः रुपया साठ पैसा का, हाई लगाया था इसी साल जनवरी में, और जनवरी में हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। तो फाइनली एक फरवरी से एक कंसोलिडेशन रेंज में प्रवेश कर गया। मैं बार बार जो कंसोलिडेशन कर रहा हूँ इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं। कंसोलिडेशन का मतलब होता है कि जब किसी कंपनी का शेयर प्राइस दो प्राइस के फिक्स में समझिए फिक्स हो जाए, उससे बाहर नहीं निकले। जैसे इसमें समझिए छः रुपया इसका प्राइस था एक फरवरी को और अभी लगभग पाँच रुपया बीस पैसा है। मान लीजिए पाँच रुपया, छः रुपया से लेकर पाँच रुपया, इसी के बीच में इसका शेयर प्राइस लगभग दो माह से देखेंगे तो रह रहा है, कभी पाँच रुपया बीस पैसा, पाँच रुपया तीस पैसा, पाँच रुपया पैंतालीस पैसा, बस इसी तरह का इसका शेयर प्राइस दो माह से बन रहा है। सवाल ये है कि इससे बाहर कब निकलेगा, इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। समझिए अभी इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है पाँच रुपया अड़सठ पैसा, मतलब जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है, और इसका सपोर्ट लेवल रहेगा पाँच रुपया। यह जो अभी नीचे आ रहा है शेयर प्राइस अधिकतम आ सकता है पाँच रुपये तक, इसके बाद फिर ऊपर उठने की संभावना है। हालांकि ऊपर उठने का यह मतलब नहीं कि यह अपना कंसोलिडेशन रेंज से बाहर निकल जाएगा, क्योंकि अभी देखिए आर एस आई है तैंतालीस, आर एस आई आराम से पैंतीस के आसपास या उससे भी डाउन जा सकता है तीस तक। और जब तक क्वार्टर फोर का रिजल्ट नहीं आएगा और अच्छा नहीं आएगा, हालांकि क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद तो इससे भी कंसोलिडेशन से बाहर निकल जाएगा या उसके पहले भी निकल सकता है, इसलिए ज़्यादा डरने या घबराने की कोई बात नहीं है। समझेंगे एक सप्ताह का रिटर्न अभी भी इसका निगेटिव में है लगभग साढ़े पाँच परसेंट, हालांकि एक माह का जो उसका रिटर्न है और साल भर का रिटर्न तो पॉजिटिव में है ही। अब समझिए इसमें दिक्कत क्या है कि सेलिंग प्रेशर पिछले कुछ दिनों से काफ़ी अधिक देखा जा रहा था, जो अब कम हो गया है। देखिए सेलिंग प्रेशर पिछले कुछ दिनों से, आज के दिन की बात करूँ चौबीस लाख पचास हज़ार देखा गया और बाइंग प्रेशर आज इससे अधिक पचपन लाख इक्यावन हज़ार के आसपास देखा गया। मतलब बाइंग प्रेशर अब कंपनी में बढ़ने लगा है और जब बाइंग प्रेशर अधिक क्रिएट होता है तो वॉल्यूम भी अच्छा खासा क्रिएट होता है। जैसे देखिए वॉल्यूम अभी एक दिन दो दिन एक सप्ताह में देखेंगे तो लगभग दो करोड़ दो करोड़ दो करोड़ सब में बनता हुआ दिख रहा है और ये एकदम पचहत्तर से छिहत्तर परसेंट डिलीवरी के साथ माल उठाया जा रहा है। तो एक बात तो स्पष्ट है कि इसमें तेजी आना शुरू हो गया और बहुत जल्द शेयर प्राइस कंसोलिडेशन से बाहर निकलते हुए आपको दिख सकता है और उसके बाद शेयर प्राइस ऊपर जाते हुए दिख सकता है। अब थोड़ा सा आपको फंडामेंटल बताता हूँ, समझेंगे। यह जो कंपनी है Vikas echotech, इसका लक्ष्य है इस कंपनी का कि यह दो हज़ार तेईस तक अपने आप को डेब्ट फ्री कर लेगी।
कंपनी के ऊपर ज़्यादा कर्जा नहीं है, 126 करोड़ रुपए का कर्ज है, लेकिन अच्छी बात है कि कंपनी ने अपना कर्ज पिछले दो तीन क्वार्टर से कम किया है और जो क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला क्वार्टर फोर का, उसमें भी कंपनी अपने कर्जे को कम करते हुए दिख सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो सब जाहिर सी बात है, देखिए कंपनी का अगर कंपनी के ऊपर बिल्कुल कर्जा नहीं रहे और प्रॉफिट यहाँ देख रहे हैं कि लगातार कंपनी का बढ़ रहा है तो कंपनी ग्रो करेगी, कोई भी कंपनी हो ग्रो करेगी। इसका प्रॉफिट क्वार्टर टू में था पैंसठ लाख का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया तीन करोड़ तैंतालीस लाख का, सिर्फ तीन माह में पैंसठ लाख से तीन करोड़। और अभी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आना बाकी है, अगर उसमें भी कंपनी ने कंपनी का प्रॉफिट बढ़ गया तब तो इसमें इसके शेयर प्राइस में होगा विस्फोट, धमाका होगा और उस समय फिर आपको शेयर मिलेगा नहीं। इसलिए अगर आपके पास शेयर्स हैं तो बेशक संभाल के रखिए, हड़बड़ाने घबराने की कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। देखेंगे ये कंपनी डिविडेंड भी देती है, एक पेनी स्टॉक डिविडेंड देती है, यह भी काफ़ी मायने रखता है। हालांकि अभी कंपनी का प्रॉफिट, अब जैसे पहले पता है लॉस मेकिंग कंपनी थी, अब ना प्रॉफिट होना शुरू हुआ है। दो हज़ार उन्नीस के बाद कंपनी के ऊपर जब लॉस बढ़ते गया तो कंपनी ने डिविडेंड देना बंद कर दिया। दो हज़ार उन्नीस के बाद से कंपनी ने कोई डिविडेंड नहीं दिया है। अब चूंकि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है तो हो सकता है आने वाले समय में कंपनी फिर डिविडेंड देना शुरू करे। लास्ट टाइम सितंबर दो हज़ार उन्नीस में इसने डिविडेंड दिया था पाँच पैसा का। पेनी स्टॉक पैसे में ही डिविडेंड देते हैं, इसलिए ये मत सोचिएगा कि बहुत कम डिविडेंड दिया है, पैसा में दिया है, दिया है, यह बड़ी बात है। समझिए प्रमोटर्स की इसमें हिस्सेदारी है पंद्रह पॉइंट छः जीरो प्रतिशत, थोड़े बहुत विदेशी निवेशक भी हैं लगभग पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत, इसको आप निगलेक्ट करके चल सकते हैं, ये कोई खास मायने नहीं रखता है। पब्लिक हिस्सेदारी इसमें ज़्यादा है चौरासी पॉइंट तीन तीन प्रतिशत। और एक इंपॉर्टेंट अपडेट, सेबी ने इसका ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दिया है, यानी कि इंसाइडर ट्रेडिंग को बंद कर दिया है। और ऐसा सेबी तब करता है जब क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला होता है। एक बात तो स्पष्ट हो गई कि अब इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट जल्दी आने वाले हैं और यह जो ट्रेडिंग विंडो क्लोज किया गया है यह क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने के अड़तालीस घंटे बाद तक क्लोज ही रहेंगे। रिजल्ट आ जाएगा अड़तालीस घंटे बाद फिर ट्रेडिंग विंडो ओपन किया जाएगा ताकि फिर से जो इंसाइडर ट्रेड करते हैं वो लोग अपना ट्रेडिंग कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ जितनी बातें मैंने बताई आपको समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहाँ मैं हर एक व्यक्ति के सवाल का जवाब देता हूँ, उसकी रिप्लाई करता हूँ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।